हाँ तो जी, ये है एसर की नई advance I series 32 smart TV और इस टीवी को पिछले एक महीने से खुद यूज कर रहा हूँ। ऑलरेडी मैंने इसका detailed वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है और इस वीडियो पर काफी अच्छे व्यूज भी आए हैं, लेकिन व्यूज के साथ आए हैं आप सभी के काफी सारे क्वेश्चंस इस टीवी को लेकर। तो बस आपके इन्हीं सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा मैं आज के इस वीडियो में। बस आप वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। साथ ही साथ मेरा जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है इस टीवी को लेकर वो भी मैं आपको शेयर करने वाला हूं। इसी के साथ एसर की नई 32 inch QLED TV भी लॉन्च हुई है पंद्रह हजार रुपए के प्राइस पॉइंट में, तो वो लें या फिर ये लें, दोनों में डिफरेंस क्या है, इन सब चीजों पर भी आज हम चर्चा करने वाले हैं। जैसे कि मैंने कहा, बस आपको एंड तक देखना होगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो वही लाइक शेयर सब्सक्राइब करते चलिएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं इस टीवी के स्टोरेज की, बिकॉज स्टोरेज को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूजन और काफी सारे क्वेश्चंस हैं। तो ऑन पेपर ये मेंशन किया गया है कि टीवी में आपको सिक्सटीन जीबी की इंटरनल स्टोरेज देखने मिलती है, लेकिन जब आप टीवी बाय करके चेक करते हैं तो आपको टीवी में अवेलेबल स्पेस जो है सिर्फ सेवन पॉइंट टू जीबी दिखाई देती है। तो ऐसे में सवाल आता है कि आपके साथ फ्रॉड हुआ है क्या, टीवी में सिर्फ एट जीबी स्टोरेज देकर सिक्सटीन जीबी बताया जा रहा है? तो आंसर है जी नहीं, ऐसा नहीं है। टीवी में आपको एक्चुअल में सिक्सटीन जीबी की स्टोरेज ही दी गई है। जो बाकी की स्पेस है वो प्री ऑक्यूपाइड है ऑपरेटिंग सिस्टम और प्री इंस्टॉल ऐप की वजह से। यहाँ पर जो एंड्रॉइड टीवीज होते हैं उनके कंपैरिजन में जो गूगल टीवीज आजकल आपको देखने मिल रहे हैं, इनमें जो है स्पेस की रिक्वायरमेंट थोड़ी ज्यादा होती है और इस वजह से जितने भी Google TV मार्केट में अवेलेबल है उनमें आप देखेंगे कि जो हाफ ऑफ द स्टोरेज है वो प्री ऑक्यूपाइड होती है। तो यहाँ पर आपको एक्चुअल में टीवी में सिक्सटीन जीबी की स्टोरेज दी गई है। अगर टीवी में एट जीबी की स्टोरेज होती तो यहाँ पर आपको जो स्पेस है मेरे हिसाब से हार्डली जो है थ्री टू फोर जीबी के आसपास ही देखने मिलता, लेकिन मेरे हिसाब से सेवन जीबी की स्टोरेज भी जो है आपके लिए इनफ होने वाली है। आप काफ़ी सारे ऐप्स स्टिल इस टीवी में इंस्टॉल कर सकते हैं, तो इस चीज़ को लेकर चिंता करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी सारे लोगों का ये है कि इस टीवी में क्या लैग वगैरह देखने मिल रहे हैं या फिर नहीं। देखिए टू बी ऑनेस्ट अब तक मैंने जितने भी एंड्रॉइड टीवीज यूज़ करे हैं, चाहे वो Google TV हो एंड्रॉइड टीवी हो, उन सभी टीवीज में आपको थोड़ा बहुत लैग तो देखने मिल जाता है। And same with this TV also. और स्पेशली जब आप टीवी को बूट करते हो, यानी जब टीवी आपकी स्टार्ट होती है तो थोड़ा सा टाइम लेता है, थर्टी फाइव सेकंड्स में टीवी आपकी प्रॉपरली स्टार्ट होती है, उसके बाद आपको होम स्क्रीन देखने मिलता है। बट उसके कुछ मिनट्स तक, यानी फर्स्ट टू थ्री मिनट्स तक भी जो टीवी है वो अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करती है, और इस दौरान अगर आप जो है बटन्स को बार-बार प्रेस करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत लैग यहाँ पर देखने मिल सकता है। इसलिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि जब भी आप कोई भी एंड्रॉइड टीवी यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो Google TV हो या फिर नॉर्मल एंड्रॉइड ओएस हो, तो आपको जो है टीवी ऑन करने के बाद दो मिनट तक वेट करना है और उसके बाद आप जो भी टास्क परफॉर्म करना चाहते हैं, जो भी आप ओपन करना चाहते हैं वो कर लीजिए, आपको स्मूथ परफॉर्मेंस देखने मिलेगी। बिकॉज स्टार्टिंग के कुछ मिनट्स में जो है टीवी, हर टीवी जो है लैग होती है और ये टीवी भी स्टार्टिंग के कुछ मिनट्स में लैग होती है, बट उसके बाद आपको एकदम बढ़िया स्मूथ परफॉर्मेंस मिल जाएगी। हाँ, कभी कभार अगर आप जो है सपोज नेटफ्लिक्स पे क्लिक कर देते हो, उसके बाद यूट्यूब पे क्लिक कर देते हो, ऐसे दो तीन ऐप्स अगर आप जो है बार बार क्लिक कर दोगे तो फिर उसमें थोड़ा सा टीवी कंफ्यूज जाती है और वहां पे आपको थोड़ा लैग देखने मिल जाएगा। बाकी ऐसा कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ऐसा नहीं होने वाला कि टीवी अटक जा रही है और आप कंटेंट स्ट्रीम नहीं कर पा रहे हो।
तो एक छोटा सा प्रॉब्लम है जो कि हर हर एंड्रॉइड टीवी में मैंने नोटिस करा है, तो उसका सॉल्यूशन भी मैंने आपको बता दिया है। बाकी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है इस टीवी में। अगला क्वेश्चन ये कि क्या इस टीवी के साथ में आपको वॉल माउंट मिलता है या फिर नहीं? तो आंसर है जी नहीं, इस टीवी के साथ में आपको वॉल माउंट नहीं दिया जाता। लेकिन अगर आपको टीवी वॉल माउंट कराना है तो आप यहाँ पर जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करके जो भी इंस्टॉलेशन वाला आएगा आपके घर पर, उसको जो है आप five four to five hundred rupees pay करके वॉल माउंट लगवा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कि क्या इस टीवी को यूज करने के लिए इंटरनेट होना जरूरी है? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर आपके पास डीटीएच कनेक्शन या फिर सेटअप बॉक्स कनेक्शन है और अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो भी आप इस टीवी को बड़े आराम से यूज कर सकते हो। बाकी अगर आप टीवी में ऑनलाइन कंटेंट देखना चाहते हो वाईफाई वगैरह के थ्रू, तो ये टीवी ऐसे केस में भी काफी बढ़िया निकल कर आती है। बाकी अगर बात करी जाए इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी की, तो जिस प्राइस पॉइंट में ये टीवी आपको देखने मिल रही है, इस प्राइस पॉइंट में आपको इस टीवी में अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने मिल जाती है। कलर्स वगैरह भी इस टीवी में बैलेंस है, ओवर सैचुरेशन की प्रॉब्लम आपको यहाँ पर नहीं देखने मिलती है। और अगर आप इस टीवी में डीटीएच एंजॉय करना चाहते हैं या फिर आप ऑनलाइन कॉन्टेंट भी एंजॉय करना चाहते हैं, दोनों ही टाइप के यूसेज में टीवी बढ़िया परफॉर्म करती है। एचडीआर वीडियोस भी इस टीवी में अच्छी तरीके से प्ले हो जाते हैं। हालांकि लॉन्ग टर्म यूसेज में मुझे इस टीवी में कुछ कुछ जगहों पर ब्राइटनेस की कमी महसूस हुई। अगर इस टीवी में ब्राइटनेस थोड़ी सी और बढ़िया होती तो पिक्चर क्वालिटी और बढ़िया निकल कर आती, बट एज सच यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। ओवरऑल डिस्प्ले पर जो पिक्चर आती है वो आपको निराश नहीं करने वाली। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से पिक्चर क्वालिटी बढ़िया है। नो डाउट हर टीवी में कुछ कमियां होती हैं, इस टीवी में कमियां हैं, बट मतलब उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है, तो आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिल जाती है। बाकी ऑडियो की अगर बात करी जाए तो इस टीवी में थर्टी what के स्पीकर्स एंड डॉल्बी ऑडियो सपोर्ट दिया गया। मेरी यहाँ पर ऑडियो से कोई शिकायत नहीं रहेगी बिकॉज ऑलरेडी ये टीवी मार्केट में अवेलेबल काफी सारे टीवी जो कि इस रेंज में उनसे बढ़िया परफॉर्म कर रही है ऑडियो के मामले में। ऑडियो की क्लैरिटी बढ़िया है, लाउडनेस भी अच्छी है और डिटेल्स वगैरह भी काफी अच्छी तरह सुनाई देती है। तो एज सच यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। परफॉर्मेंस इस टीवी में Google TV ओएस दिया गया है, थोड़ा बहुत आपको लैग देखने मिल जाता है, बट फीचर्स आपको काफी सारे देखने मिलते हैं। कॉन्टेंट रिकमेंडेशन काफी अच्छा है यहाँ पर, वॉइस असिस्टेंट भी काफी मक्खन काम करता है, वाईफाई ब्लूटूथ ये चीजें भी काफी अच्छी तरीके से यहाँ पर वर्क कर जाती हैं। गेम ओवर वगैरह भी दिया गया है टीवी में, तो पी एस फोर या फिर गेमिंग कंसोल लगाकर गेम भी इस टीवी में आप खेल सकते हो। वेल प्राइसिंग इस टीवी की जो है तेरह हजार रुपए है, लेकिन सेल वगैरह के दौरान आपको ये टीवी बारह ग्यारह हजार में देखने मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल अभी Amazon great Indian day sale चल रही है और इस सेल में आपको बड़े आराम से ये टीवी ग्यारह बारह हजार में देखने मिल जाएगा और इस प्राइस पॉइंट पे ये काफी वैल्यू फॉर मनी डील है और आप इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। इवन तेरह हजार में भी ले सकते हैं, दिक्कत नहीं है, लेकिन और कम प्राइस में मिल जाए तो बढ़िया बात है। अब एसर ने ही और एक नया टीवी लॉन्च किया है, वो है thirty two inch QLED TV. उसकी प्राइसिंग है पंद्रह हजार रुपए। और एक चीज मैं बता दूं, ये जो आप टीवी देख रहे हैं इस समय, ये टीवी और वो QLED TV दोनों ही टीवी एग्जैक्टली सेम है। सब कुछ जो है वो यहाँ पर सेम यूज किया गया है। जो फीचर्स वगैरह आप देख रहे हैं, जो स्पेक्स देख रहे हैं इस टीवी के, वो सेम स्पेक्स हैं QLED वाले के। इवन जो बॉडी वगैरह है वो भी सेम यूज किया गया है। बस एक ही चीज का डिफरेंस आपको देखने मिल रहा है, वो है डिस्प्ले पैनल का। ये है नॉर्मल एलईडी टीवी और वो है QLED TV. QLED TV में आपको क्या डिफरेंस देखने मिलेगा ये भी बता देता हूँ। QLED TV में आपको कलर्स काफी बढ़िया देखने मिलने वाले हैं। इसके कंपैरिजन में कलर्स थोड़े से आपको बढ़िया देखने मिलेंगे, कलर्स की कवरेज काफी अच्छी होने वाली है उसमें, और जो ब्लैक कलर्स है उसमें आपको थोड़े और डीप देखने मिलने वाले हैं, यानी कॉन्ट्रास्ट रेशो आपको थोड़ा सा और बढ़िया मिलने वाला है। और इसके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, पंद्रह हजार रुपए देकर आप जो है एसर का QLED TV भी कंसिडर कर सकते हो। परफॉर्मेंस वगैरह सब कुछ सेम मिलेगा, पिक्चर क्वालिटी इसके कंपैरिजन में थोड़ी सी बूस्टेड मिलने वाली है। तो अब सवाल ये कि पंद्रह हजार रुपए में वो बाय करें या फिर ग्यारह बारह तेरह हजार में ये बाय करें। देखिए टोटली आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अगर आप टीवी में मोस्टली ज़्यादातर आप जो है सेट बॉक्स या फिर डीटीएच के थ्रू कंटेंट एंजॉय करने वाले हो तो मैं सजेस्ट करूंगा पैसे उतना ज़्यादा ऐड करने की जरूरत नहीं है, आपके लिए ये नॉर्मल टीवी बढ़िया है। क्यूलेड का मजा आपको वैसे नॉर्मल सेटअप बॉक्स के कंटेंट में उतना बढ़िया नहीं मिलने वाला है, तो आप चुपचाप से ये टीवी ले लीजिए। और अगर आपका बजट बढ़िया है और आप टीवी में ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन कंटेंट भी देखना पसंद करते हैं नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो के थ्रू या फिर बाकी किसी और ओटीटी प्लेटफॉर्म के थ्रू, देन ऐसे केस में आप जो है क्यूलेड कंसिडर कर सकते हैं। क्यूलेड में ऐसे में आपको जो है मतलब क्यूलेड का मजा बढ़िया मिलने वाला है। बाकी नो डाउट इसको भी कंसिडर कर सकते हैं ऑनलाइन कंटेंट के लिए, बट अगर बजट अच्छा है तो आप क्यूलेड वर्जन भी कंसिडर कर सकते हैं। आई होप यहाँ पर आपके डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। आई होप वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। इसके अलावा स्टिल कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये सभी टीवीज के जो ऑथराइज सेलर्स की बाइंग लिंक्स है वो ऑलरेडी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक कीजिए और टीवी को अभी बाय कीजिए, इससे पहले ये टीवीज आउट ऑफ स्टॉक हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।